2022 में यूनाइटेड स्टेट्स में Unilever ने अपने पांच ड्राई शैम्पूज को मार्केट से रिकॉल किया। इनमें थे Dove, Nexxus, Suave, TIGI जिसमें रॉकोहॉलिक और बेड हेड आते हैं एंड TRESemmé. ऐसा उन्होंने किया क्योंकि उन्हें पता चला कि उनके इन प्रोडक्ट्स में बहुत ज़्यादा benzene है, जिसे इनहेल करने से, ओरली कंज्यूम करने से या स्किन पर लगाने से कैंसर हो सकता है। dryshampoo क्या है? ये ट्रेडिशनल हेयर वॉश का ऑल्टरनेटिव होता है, जहां बिना पानी या शैम्पू के आप बाल से ऑयल और ग्रीस को निकालते हैं। Unilever के ये पांच dry shampoos India में ना मैन्युफैक्चर होते हैं और ना ही सेल होते हैं, लेकिन ऑनलाइन मार्केट और थर्ड पार्टी ऑफलाइन sellers के जरिए से ये प्रोडक्ट्स India में अवेलेबल है। इसके अलावा कई बड़ी कंपनीज के प्रोडक्ट्स को हाई लेवल ऑफ benzene की वजह से मार्केट से रिकॉल किया गया है, जैसे कि Procter & Gamble, इनके 30 से भी ज़्यादा aerosol products जैसे कि हेयर स्प्रे, dryshampoo और ड्राई कंडीशनर को मार्केट से रिकॉल किया गया है। L'Oreal के chemical hair straightening products को सू किया गया था क्योंकि उनके इस्तेमाल से औरतों में यूट्रीन कैंसर का रिस्क बढ़ता है। Unilever का ही एक और प्रोडक्ट है जिसे खुद FDA ने मार्केट से रिकॉल किया था, Suave डिओड्रेंट, क्योंकि उसमें हाई लेवल ऑफ benzene थे। Share this video with your friends and family. Stay safe, stay informed and follow the CSR Journal for more such stories.